Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं anita verma और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं आपकी पसंदीदा वीडियो। और इस पे आप लोगों ने काफ़ी रिक्वेस्ट की थी और बहुत सारे लोगों के मुझे कमेंट्स मिले हैं कि जो ये वॉलपेपर मैंने लगाया हुआ है इसकी कंडीशन क्या है, ये अभी तक लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है। इसके बारे में बहुत सारी बातें मुझे आपके साथ शेयर करनी है और ये वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए अगर आप वॉलपेपर लगाने के लिए सोच रहे हैं दीवार पर, नहीं तो फिर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो मैं चाहूँगी कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम हो गया है और मैंने है जो अभी तक कोई वीडियो शूट नहीं की थी एंड मैं थोड़ी सी अपसेट थी, अभी थोड़ा ठीक हुआ है तो मैंने सोचा कि वीडियो बना ही ली जाए। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं कि अभी ये वॉलपेपर है जो आ, किस तरह का है। तो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपने मेरा पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो ये वाला वीडियो आपको समझ नहीं आएगा कि इसमें मैं आपको क्या बताने जा रही हूँ। तो आपको उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां जाके एक बार उसे चेक कर लीजिए। फिर उसके बाद मैंने उसका part 2 भी डाला हुआ है वॉलपेपर के बारे में ही, क्योंकि अभी वॉलपेपर का जो ट्रेंड है वो काफ़ी ज़्यादा चल रहा है और आपके घर को बहुत ही ज़्यादा सुंदर बना सकता है। लेकिन इसको लगाने के फ़ायदे भी हैं और कुछ नुकसान भी हैं। कहाँ लगाना चाहिए, कहाँ नहीं लगाना चाहिए, ये मैं फुल एक्सपीरियंस के साथ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने इसको सिर्फ अभी लगाया है और अभी मैं आपके साथ इसका रिव्यू शेयर कर रही हूँ। तो मुझे काफ़ी टाइम हो गया है, करीब एक साल से ज़्यादा हो गया है इस वीडियो को, इसी वाले वॉलपेपर को जो आप सामने देख रहे हैं इसको अपलोड किए हुए और आप लोगों ने काफ़ी प्यार दिया है इसके ऊपर। तो जो मैं ये वीडियो आपके साथ अभी शेयर कर रही हूँ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल सके और जो लोग वॉलपेपर लगाने के बारे में सोच रहे हैं उन्हें इन सारी चीज़ों के बारे में पता हो तो वो एक अच्छा डिसीजन ले पाएँ। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ कि देखिए, मैंने यहाँ पे आप देख लीजिए जो मेरी ये दीवार थी, एक्चुअली में मेरा ये पर्सनल घर नहीं है तो मैं इसको खुद से रिपेयर नहीं करा सकती हूँ। कुछ लोगों ने बोला कि मैम आप इसको रिपेयर करा लीजिए, दीवार बहुत ख़राब हो गई है। हाँ, ये मुझे भी पता है, but thank you for suggestion. तो आप देखिए uh, ये वाली दीवार थी, तो मैंने इसके लिए वॉलपेपर मंगाया था और उस टाइम जब मैंने वॉलपेपर मंगाया था तो शुरुआत ही थी और बहुत सस्ते में मैंने इसको फ्लिपकार्ट से मंगाया था, कोई सेल भी नहीं थी। और अभी थोड़ा सा ये महंगा हो गया है, बट इसकी जो क्वालिटी है एंड जो इसकी लाइफ है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। वो क्यों लगी वो मैं आपको बताने जा रही हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा और बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा।
तो जी ये मैंने वॉलपेपर मंगाया था 189 का मंगाया था। तो आप यकीन भी नहीं होगा आपको कि मैंने ये 189 में मंगाया था। लेकिन अभी आपको ये टू थर्टी के आसपास मिलेगा या फिर 300 400 के आसपास भी ये गया है, मैंने देखा है। तो मैं तो यही कहूँगी कि आप इसको सेल में मंगाएं तो ज़्यादा आपके लिए बेटर होगा, क्योंकि उस टाइम ही आपको सस्ता मिल जाता है। तो बात करते हैं इसकी क्वालिटी की, तो क्वालिटी इसकी बहुत ही अच्छी थी क्योंकि इसको एक साल हो गया है और एक साल तक ये वॉलपेपर आधा लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। वहाँ से हट गया है और ये साइड से है जो यहाँ से पूरा हट हट गया था आ, और ये लटक गया था, तो मैंने यहाँ से इसको फाड़ दिया है, आपको पास से दिखा देती हूँ। एंड मैंने यहाँ पर इसको इस तरीके से पिनअप कर दिया है। एक जगह और मैंने किया है, मैं दिखा देती हूँ ये भी। यहाँ पे भी मैंने इसको पिनअप किया क्योंकि ये निकल निकल गया है और बीच बीच में से ये चिपका हुआ है। देखिए यहाँ से ये चिपका हुआ है, यहाँ से ये उठ रहा है, तो बीच बीच में अब इसके अंदर एयर आ गई है। एयर क्यों आई है ये मैं आपको बताने वाली हूँ। और ये वाला मैंने यहाँ से हटा दिया था। एक्चुअली में हुआ क्या ना कि आपने देखा होगा कि मैंने इसको किस कैसी दीवार पर लगाया था, क्योंकि इस दीवार पर बहुत ही ज़्यादा सीलन थी, क्योंकि जो लोग हमारे एंड ऊपर रहते हैं तो उनके वहाँ से कुछ सीपेज होती है, उसकी वजह से ये जो दीवार है इसमें पूरे में पानी बैठता है। और ये दीवार एक सीलन वाली दीवार, जैसे हम सीपेज बोलते हैं, फिर सीलन आ गई है, उस टाइप का ये हो गया था। और ये वाली दीवार बिल्कुल ठीक थी एंड इतनी खराब नहीं थी जितनी अभी है, क्योंकि सीपेज लगातार बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है और ये इस तरह का हो गया है। ये वॉलपेपर की वजह से बिल्कुल नहीं हुआ है। कभी आप सोच रहे हो कि ये वॉलपेपर लगाने की वजह से हुआ है, बिल्कुल नहीं, उसकी वजह से बिल्कुल नहीं हुआ है। ये हुआ क्यों है? क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पे पानी बैठता है और उसकी वजह से ये जो मसाला है वो निकल निकल के आ रहा है। अगर आपका वॉलपेपर कभी हटता भी है तो वो सिर्फ पेंट को हटाएगा, चूने को साथ नहीं निकालेगा। जिस तरह से यहाँ पर देखिए सीमेंट वगैरह सब कुछ निकल रहा है, आप देख सकते हैं। आ, <clears throat> तो इसके फ़ायदा ये हुआ, अगर आपके पास बजट नहीं है एंड जिस तरह आप या फिर मेरी तरह आप ले लीजिए, जैसे ये मेरा पर्सनल घर नहीं है तो मैं इसको खुद से रिपेयर नहीं करा सकती हूँ, इसके लिए मैंने कंप्लेंट किया है और कल से ही काम शुरू हो गया है ऊपर। और अभी ये फ़िलहाल यहाँ पर टाइल्स लगने वाली हैं, टेन डेज़ के अंदर यहाँ पर टाइल्स लग जाएंगी। और अगर आपके पास बजट नहीं है तो आप वॉलपेपर लगा सकते हैं सीलन वाली दीवार पर जिस पे हल्की सीलन हो। लेकिन अगर मेरे यहाँ पर बहुत ही हैवी सीपेज था जिसकी वजह से यहाँ पर पानी की बूंदें भी आ जाती थी बारिश वाले टाइम में, तो सो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सीलन थी। अगर हल्की फुल्की सीलन है और पीछे की दीवार से अगर आपके यहाँ ओपन है, क्योंकि बाथरूम वाली दीवार है तो इसमें हवा नहीं लगती है। अगर पीछे वाली खुली दीवार है और उस पर हवा लगती है और ये अंदर वाली दीवार है तो आप इस पर आसानी से wallpaper की तरफ जा सकते हैं। अगर आपके पास बजट नहीं है अभी फ़िलहाल तो आप एक साल तक के लिए इसको लगा सकते हैं, क्योंकि एक साल तक ये इजीली रुक जाएगा, क्योंकि मैंने इसको लगाया हुआ है और इसका वीडियो आप देख सकते हैं। आ, मैंने <clears throat> एक साल से भी ज़्यादा हो गया है, लेकिन आप एक साल मान के चलिए। अगर एक साल के अंदर अंदर आप सोच रहे हैं कि मेरे पास बजट हो जाएगा तब मैं इसको रिपेयर करा लूँगा, या फिर रिपेयर कराना बेटर है क्योंकि सीलन है तो दीवार ऑलरेडी ख़राब होगी, क्योंकि इसको सिर्फ हम ढक सकते हैं। लेकिन अगर आपकी अच्छी दीवार है जिसमें कोई सीलन नहीं, कोई सीपेज नहीं, कोई कुछ नहीं, तो आपको सिर्फ उसके ऊपर पुट्टी करानी है, पुट्टी ताकि दीवार है जो एकदम स्मूथ हो जाए, उसके ऊपर आपको पेंट कराने की ज़रूरत नहीं है। फिर आप बढ़िया सा वॉलपेपर चूज़ कीजिए और लगा दीजिए बेधड़क, उससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आ, ये मेरा वादा है क्योंकि मैंने लगाया हुआ है। और ये भी मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि मैंने महंगा वाला वॉलपेपर नहीं लगाया है। अभी मार्केट में बहुत महंगे महंगे वैरायटी के बहुत सारे वॉलपेपर आ रहे हैं। मैंने सिर्फ एक लोकल जो फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, सिर्फ मैंने वो ही मंगाया है। और ये दीवार है जो बिल्कुल ठीक है, इस पर कोई सीलन नहीं है। लेकिन अगर आप सीलन वाली दीवार पर लगाते हैं तो उसका जो इफेक्ट है दूसरी दीवार पर भी पड़ सकता है, उस पर भी धीरे धीरे सीलन आ सकती है। तो सो मैं यही सजेस्ट करूँगी, अगर ये सिंगल दीवार है, आपके पास बजट नहीं है तो आप लगा सकते हैं कुछ टाइम के लिए, अगर हल्की सीलन है। अगर लगातार आप उसमें सीपेज हो रहा है तो आप उसके ऊपर नहीं लगाए, आप उसको रिपेयर कराएं। तो वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा इसीलिए, क्योंकि मैं आपको पूरा डिटेल दे रही हूँ ताकि आपको बिल्कुल भी इसमें कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा एक रिस्क का भी काम हो सकता है। आप इतने मेहनत से घर बनाते हैं और अगर आप उसके ऊपर ऐसे ही कुछ भी लगा देंगे और फिर उसमें कोई दिक्कत आ जाएगी तो फिर आप बोलेंगे कि मैम आपने ये क्या क्या बता दिया और हमारे साथ तो ये हो गया। तो उस जिस टाइम ये वॉलपेपर लगे थे तो मुझे भी इतना खासा एक्सपीरियंस नहीं था, तो मैंने सिर्फ सीलन वाली दीवार पर लगाया और ये बहुत ही अच्छे से लग गया था। अभी भी मैं आपको दिखा सकती हूँ कि ये बहुत अच्छे से चिपका हुआ है, देखिए यहाँ से बहुत ही बढ़िया से चिपका हुआ है ये, और बहुत ही सुंदर भी लग रहा है, ऐसा भी नहीं है। लेकिन यहाँ पे ज़्यादा हैवी सीपेज की वजह से ये निकल गया था। तो इसकी लाइफ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। मैंने 189 में इसको कवर करके रखा एक साल तक के लिए। आ, ये एक बहुत अच्छी डील है। अगर आपके पास बजट नहीं है, आप एक साल के अंदर काम करवाना चाहते हैं कि भाई अभी नहीं अभी नहीं, थोड़े दिनों बाद करवा लेंगे, तो ये आपके लिए इतने आप अपनी दीवार को कवर करके रख सकते हैं अच्छे से, क्योंकि ऐसे तो फिर अच्छा नहीं लगता है ना, आप खुद ही देख सकते हैं। और कुछ लोग मुझे कमेंट में बोलेंगे मैडम रिपेयर करा लीजिए, ये करा लीजिए, तो भाई <laughs> देखिए वीडियो को मैंने आपको बताया है मैं इसको रिपेयर क्यों नहीं करा सकती हूँ। और भी मैं आपको अपने घर में वॉलपेपर दिखा देती हूँ मैंने कहाँ कहाँ पे लगाए हुए हैं। सो, देखिए ये वाला यहाँ पे मैंने sticker लगाया है, इसका वीडियो भी मैंने अपलोड किया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं। देखिए वॉल को कितने अच्छे से एनहांस कर रहा है, बहुत ही सुंदर लगते हैं। और भी आपको बहुत सारे डिज़ाइन मिल जाएंगे, हो सकता है आपको ये पसंद ना आए तो अपनी पसंद के अकॉर्डिंग आप खरीदिए और अपने घर की दीवारों को चमकाइए। तो नीचे देखिए ये वाला वॉलपेपर मैंने लगाया हुआ है। और भाई मैं सारे जो चीज़ें वॉलपेपर हैं, एक्चुअली wallpaper <laughs> मैं ये सस्ते में ख़रीदती हूँ ताकि देखिए ये मेरा खुद का घर नहीं है तो मैं इसलिए सस्ते में ही ख़रीदती हूँ, लेकिन बट बहुत अच्छी क्वालिटी है। मतलब मैं कहूँ ना हंड्रेड परसेंट एकदम बहुत बढ़िया है, क्योंकि मैंने लगाया हुआ इसको भी काफ़ी टाइम हो गया है, करीब सिक्स मंथ हो गए हैं इसको भी। और यहाँ तो भाई ये हटने वाला नहीं है, मैं इसको हटाऊंगी तभी ये हटेगा, बिल्कुल नहीं, कोई कलर फेड नहीं, कोई कहीं से निकलने वाला नहीं, बिल्कुल स्मूथली चिपका हुआ है। ये देखिए इसका भी वीडियो मैंने आपको आप लोगों के साथ आ, कुछ टाइम पहले शेयर किया था, तो और भी मैं आपको फुल दीवार पर भी दिखाती हूँ। लाइट मैंने अभी बंद की है, तो देखिए मैंने इस वाली वॉलपेपर लगाया हुआ है क्योंकि बच्चों ने काफ़ी गंदी की हुई थी, तो आप खुद देख सकते हैं इस दीवार से भी ये वॉलपेपर कहीं नहीं जाने वाला है। और एक ये वाला वॉलपेपर है, ये भी मैंने बहुत सस्ते में ख़रीदा था, दो सौ बीस रुपये में आई थिंक मैंने इसको ख़रीदा था। और इसमें सिर्फ दो सौ बीस में सिक्स मीटर, तो इसमें ढाई में आ, कितना मीटर लगा, सिर्फ दो रोल लगे, एक एक रोल में छः मीटर आता है। कुछ लोगों को ये कन्फ्यूज़न होता है, तो किसी में छः मीटर आता है, किसी में तीन मीटर होता है, किसी में ज़्यादा भी हो सकता है। तो वो जो उसका डिस्क्रिप्शन होता है उसमें लिखा होता है कि ये कितने मीटर है। तो मैंने जो ये वाला मंगाया था ये छः मीटर था दो सौ बीस रुपये में। इसके रेट हैं जो अप डाउन होते रहते हैं, तो आप इस, इस उस पर नहीं जाएं कि ये रेट जो मैंने ख़रीदा वही आपको मिले, हो सकता है उससे सस्ता भी मिल जाए, हो सके हो सकता है आपको उससे महंगा भी मिल जाए, तो इस पर आप मत जाइएगा। बट मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये वॉलपेपर सीलन वाली दीवार दीवार पर भी एक साल तक चल सकता है। लेकिन अगर आपकी दीवार एकदम अच्छी है, बढ़िया है, सूखी है, आ, मतलब कुछ नहीं है, बस पेंट होना चाहिए। मैंने भी ऐसा कुछ ऐसा वो नहीं कराया हुआ है इसके ऊपर। कुछ लोग बोलते हैं कि प्राइमर है, ये है, वो है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके ऊपर ओनली सिर्फ पुट्टी होनी चाहिए आपकी दीवार के ऊपर, डायरेक्ट सीमेंट के ऊपर नहीं लगेगा। इस चीज़ को भी मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने कमेंट किए हैं कि मैम इसको हम डायरेक्ट जब हम सीमेंट करवा लेते हैं, यानी कि प्लास्टर जब करवा लेते हैं तो तब लगा सकते हैं, तो उस टाइम आप इसे नहीं लगा सकते हैं क्योंकि वो उसको आ, नहीं चिपकता है, उस पर निकल जाता है। तुरंत चिपकाओगे आप तुरंत से वो निकल जाएगा, यानी कि उसकी जो पकड़ है वो इतनी अच्छी नहीं है। बस उसके ऊपर पेंट होना चाहिए, कोई भी पेंट हो सकता है।
कुछ लोग बोलते हैं कि चूना हो तो मैं तो यही कहूँगी जितनी अच्छी साफ़ सुथरी दीवार होगी उसकी जो लाइफ है उतनी ही अच्छी होगी। और ऊपर से आपका चिपकाने का तरीका आपको आना चाहिए। अगर आपको नहीं आता है चिपकाने का तरीका तो सबसे पहले आप मेरा वीडियो देखिए जो मैंने part 2 डाला है वॉलपेपर को लेकर, आप उसे देखिए। अगर आपने आपकी दीवार भी अच्छी है, आपने सब कुछ आ, मतलब अच्छा किया हुआ है, और अगर आपने उसको जब उसको पेस्ट करना है, उसको चिपकाना है और आपने वो अच्छे से नहीं किया तो आपकी सारी मेहनत ख़राब हो जाएगी और वो स्मूथनेस नहीं आ पाएगी एंड बहुत जल्दी निकल जाएगा, उसके अंदर एयर बबल्स हो जाएंगे, तो फिर आप बोलोगे कि भाई ये क्या हो गया। तो फ़ायदे और नुकसान तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया है। अगर आपकी सीलन वाली दीवार है, हल्की सीलन है, थोड़ी बहुत सीलन है, तो आप इससे डेफिनेटली लगाइए और काफ़ी लंबे टाइम चलेगा, क्योंकि मेरे में बहुत ज़्यादा हैवी सीपेज था तो भी मेरा एक साल वॉलपेपर लग गया। लेकिन अगर आपने उसे अच्छे से नहीं लगाया तो भाई वो तो महीने में भी निकल जाएगा, हो सकता है वो उसी दिन भी निकल जाए। तो इसलिए सबसे पहले आप लगाने का तरीका ज़रूर देख लीजिएगा कि मैंने किस तरीके से वॉलपेपर आपको लगाना बताया है। छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बहुत ज़रूरी बातें हैं, नहीं तो भैया आप पैसे दे के फिर बाहर से लगवा लीजिए। अगर थोड़े पैसे बचाना चाहते हैं तो घर में ही मेहनत कीजिए, क्यों। तो मैंने आपको इसके बारे में रिव्यू बता दिया है कि आप इसे सीलन वाली दीवार पर लगा सकते हैं, करीब एक साल तक ये अच्छे से लग चल जाएगा अगर आप इसे अच्छे से लगाते हैं। लगाने का तरीका आप देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और शेयर जरूर कीजिएगा अपने भाई बंधुओं के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने ग्रुप्स में, अपने फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, हर जगह। और मुझे भी फॉलो कीजिएगा फेसबुक पेज पर भी, इंस्टाग्राम पर भी, ट्विटर पर, सब पर मुझे आप फॉलो कर लीजिए। और फ़ायदे इसके ज़्यादा हैं, नुकसान इसके बहुत ही कम हैं। तो मैं तो यही कहूँगी अगर आपकी दीवार में सीपेज नहीं है तो आप बेधड़क लगाइए, कोई भी वॉलपेपर अपनी पसंद के अकॉर्डिंग चूज़ कीजिए और लगा दीजिए। और वो यकीन मानिए बहुत लंबे टाइम तक चलेगा, जितना आपका पेंट चलता है ना उतना ही चलेगा, बट कि बल्कि उससे ज़्यादा भी चलेगा। और सबसे अच्छी बात, ये गंदा नहीं होता है, कोई कलर फेड नहीं होता है। हमारे पेंट गंदे हो जाते हैं, थोड़े फेड हो जाते हैं, लेकिन आप इसे धूप वाली जगह पर ना लगाएं क्योंकि धूप में ये फेड हो सकता है। गीली जगह पर भी ना लगाएं, गीली जगह पर भी ये नहीं ज़्यादा पकड़ रखेगा, निकल जाएगा कुछ दिन में अगर लग भी गया तो। लेकिन सीलन वाली दीवार पर चलेगा भाई। अब ये नहीं कि पानी गिर रहा है और आप बाथरूम में इसे लगाएं, हाँ, लेकिन आप इसे टाइल्स के ऊपर लगा सकते हैं। बाथरूम में अगर आपकी टाइल्स जो हैं वो बहुत गंदी हो गई हैं या फिर किचन में बहुत ज़्यादा गंदी हो गई हैं तो आप उनके ऊपर लगा सकते हैं। उनके ऊपर तो इसकी पकड़ है ना जो मतलब माशाअल्लाह है, बिल्कुल नहीं हटेगी, बिल्कुल मतलब बिल्कुल। और फिर आप अगर आप उसे हटाना भी चाहें तो वहाँ से हटाकर आप दूसरी जगह भी लगा सकते हैं, यानी कि आप उसको रीयूज़ भी कर सकते हैं। बट ऐसा दीवार पे नहीं होगा भाई, दीवार पे अगर आपको हटाएंगे तो उसके साथ पेंट निकलेगा, चूना नहीं निकलेगा। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें, क्योंकि कभी सोच रहे हो कि भाई चूना वूना भी सब निकल जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, हल्का फुल्का पेंट निकलेगा। फिर आप उसके बाद या तो वॉलपेपर लगा दीजिए या फिर आप उसके पेंट करवा लीजिए, तो आपकी मर्जी है।
तो मैंने किचन के ऊपर जो टाइल्स के ऊपर जो लगाई हुई है वालपेपर वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये सारी वॉलपेपर है जो मैंने लगाई हुई है। इधर देखिए आप, ये देखिए, ये वॉलपेपर ही लगाया हुआ है और ये तो भाई कहीं नहीं जाने वाला है। और आप लगा सकते हैं और इसे एंजॉय कर सकते हैं भाई, अपने घर को सुंदर बना सकते हैं आप इस, इन सब चीज़ों से। बस एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, अगर हल्की सीलन है तो आप इसे लगा सकते हैं। अगर हैवी सीलन है, ज़्यादा सीलन है, पानी गिर रहा है उसके साइड में, तो वो दूसरी दीवार पर भी उसकी जो सीलन है वो बढ़ जाएगी, दूसरी दीवार भी ख़राब हो सकती है। लेकिन अगर आपके पास बजट नहीं हो रहा है और आप सोच रहे हैं कि भाई इसको कुछ टाइम रहने देते हैं, कुछ पैसे आ जाएंगे, फिर हम धीरे धीरे काम करवा लेंगे, भाई सभी लोग तो एक जैसे मतलब अंबानी जैसे अमीर तो नहीं होते ना, सब लोगों को सोचना पड़ता है। तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, आप कमाइए, धीरे धीरे जोड़िए, और जब आपका पैसे आपके पास इकट्ठे हो जाते हैं और आप अपने घर को भी सुंदर दिखाना चाहते हैं तो आप सौ दो सौ रुपये का वॉलपेपर लगा के अपने घर को सुंदर बना सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और लिंक आपको सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो चेक ज़रूर कीजिएगा। एक थम्स अप तो बनता है। प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, तो आगे से आपको नए नए वीडियोस मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।